नमस्कार, Muddey_Ki_Baat में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ मयंक उदैनिया। तो राजगढ़ का थप्पड़कांड एक बार फिर से सुर्खियों में है और इस बार ये जो सुर्खियां मिली हैं वो इस वजह से है कि rajgarh colector की मुश्किलें बढ़ सकती हैं और वो ये मुश्किलें एक दूसरे थप्पड़कांड को लेकर हैं जो कि उन्होंने एक ए एस आई को मारा था। ये घटना उसी दिन की है जब सी ए ए कांड को लेकर बीजेपी कार्यकर्ता को उन्होंने थप्पड़ मारा था। तो अब इस मामले में क्या कुछ कार्रवाई की जानी चाहिए, इसको लेकर डी जी पी ने पत्र लिखा है गृह मंत्रालय को और गृह मंत्री ने इस मामले को लेकर कहा है कि इस मामले में उचित कार्रवाई की जाएगी। तो क्या है पूरा मामला, देखिए ये रिपोर्ट। थप्पड़ कांड को लेकर फिर सुर्खियों में कलेक्टर, बीजेपी नेता के साथ ए एस आई को भी मारा था थप्पड़। जांच से बढ़ी कलेक्टर मैडम की मुश्किल, डी जी पी ने लिखा गृह विभाग को लेटर। इस थप्पड़ कांड के बाद rajgarh कलेक्टर निधि निवेदिता मीडिया की सुर्खियां बन गई थीं। थप्पड़ की गूंज देश भर में सुनाई दी थी और इसे लेकर जमकर सियासत भी हुई थी। बीजेपी नेताओं ने कलेक्टर पर जमकर निशाना साधा था।
यदि भारत के संविधान नहीं होता तो तुम घर में कहीं रोटी बना रही होती, तुम कहीं चूल्हा चौका कर रही होती। मैं कहना चाहता हूं, या तो आपकी पुलिस अक्षम है या फिर आपके अंदर गर्मी ज्यादा है।
तमाम प्रशासनिक अधिकारी भी सुन लें कि madhya प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी के किसी एक कार्यकर्ता को भी हाथ लगाया तो ये पूरी की पूरी पार्टी उसके साथ खड़ी है, ताकत से खड़ी है। जहां जहां भी करोगे ये भारतीय जनता पार्टी का परिवार सड़क पर निपटने के लिए आपसे मैदान पर आपके बीच में आएगा।
हम बेटियों का सम्मान करते हैं मेरे बहन और भाइयों। हर बहन और बेटी हमारे लिए दुर्गा लक्ष्मी सरस्वती है, उसकी हम पूजा करते हैं। लेकिन बात ये सही कही गोपाल जी ने, प्रशासनिक अधिकारी प्रशासनिक अधिकारी होता है, उसको इजाजत नहीं है कि वो किसी पर भी हाथ उठाए। और इसलिए हमारी मांग है कि जिनने हाथ उठाया है, जनता के मुंह पर तमाचा मारा, और केवल रवि बड़वानी के मुंह पर तमाचा नहीं है, ये तो लोकतंत्र के चेहरे पर तमाचा मारा है।
बीजेपी के तमाम वारों के बाद भी उस वक्त सरकार और ब्यूरोक्रेसी कलेक्टर के समर्थन में उतर आए थे, लेकिन अब थप्पड़बाज मैडम मुश्किलों में नजर आ रही हैं। वजह है एक जांच में उन्हें दोषी पाया जाना। जांच भी एक थप्पड़ कांड की ही है, लेकिन ये वो थप्पड़ नहीं था जो टीवी स्क्रीन्स पर बार बार दिखाया गया था।
दरअसल कलेक्टर निधि निवेदिता ने उन्नीस जनवरी को सीएए के समर्थन में निकल रही रैली के दौरान ए एस आई नरेश शर्मा को थप्पड़ मार दिया था, जिसकी शिकायत नरेश शर्मा ने दर्ज कराई थी। ए एस आई नरेश शर्मा ने शिकायत में कहा था कि दोपहर एक बजे वो ड्यूटी पर तैनात थे। उसी दौरान कलेक्टर मैडम आई और गाड़ी का गेट खोलकर उन्हें थप्पड़ मार दिया। कलेक्टर के इस व्यवहार से वो बहुत आहत हैं। इस शिकायत की जांच एस डी ओ पी सौम्या अग्रवाल ने की थी, जो सही पाई गई। और अब जब जांच रिपोर्ट डी जी पी के पास पहुंची तो उन्होंने गृह विभाग को एक लेटर लिखा, जिसमें कलेक्टर निधि निवेदिता पर कार्रवाई की मांग की गई है। गृहमंत्री बाला बच्चन तक मामला पहुंच चुका है और उन्होंने डी जी पी से मिले खत के बारे में मीडिया से कहा है कि पूरा मामला सी एम के संज्ञान में है। मामले में कानून के हिसाब से कार्रवाई की जाएगी।
इस पे जो निर्णय लेना है, जो अपना जो जो व्यवस्था जो है, कानून को अपना काम करना है, कानून अपना काम करेगी। इसमें तो सबको सर्वविदित है, जो हुआ है वो सबकी जानकारी में है। ठीक, आगे की आगे की कार्रवाई जो बनती है, जो आगे की कार्रवाई जो होना है, वो स्वतः अपना काम करेगी कानून।
एक्शन लिया जाएगा।
ये आगे जो भी हो सकता है, इसमें जो बेटर जो किया जा सकता है, जो होगा उसमें जो जो होना है।
बी जे पी नेता को थप्पड़ मारने के कारण कलेक्टर निधि निवेदिता के खिलाफ बी जे पी ने जमकर हमला बोला था और अब जब दूसरे थप्पड़ कांड की बात सामने आई है तो फिर एक बार बी जे पी को सरकार और निधि निवेदिता पर हमला करने का मौका मिल गया है। बात भी सही है कि जब बी जे पी नेता को कलेक्टर ने थप्पड़ मारा था तो पूरी सरकार और ब्यूरोक्रेसी कलेक्टर निधि निवेदिता के समर्थन में उतर आई थी और अब जब पुलिस विभाग ने ही उन्हें एक मामले में दोषी करार दिया है तो आई ए एस और I P S association में मतभेद होता दिख रहा है। जाहिर है बी जे पी को मौका मिल गया है तो वो चुप नहीं बैठने वाली है। वहीं सरकार की मुश्किल यह है कि अभी तक जिसका बचाव करती आ रही थी अब उस पर कार्रवाई कैसे करेगी। Bureau report, Patrika T V. तो rajgarh collector निधि निवेदिता की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। इस मामले को लेकर डी जी पी ने गृह मंत्रालय को पत्र लिखा है और अब गृह मंत्री भी इस मामले में कार्रवाई की बात कर रहे हैं। तो इसी मुद्दे पर करेंगे चर्चा। आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं बी जे पी विधायक आशीष जी। आशीष जी, आपका स्वागत है। वहीं कांग्रेस प्रवक्ता फिरोज सिद्दीकी जी, फिरोज जी आपका स्वागत है। वहीं हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार रवि जी हैं, रविंद्र जैन जी हैं। रविंद्र जैन जी, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले फिरोज जी, मैं आपसे जानना चाहूंगा कि जिस तरह से ये जो थप्पड़ कांड सामने आया था, पहले कलेक्टर बी जे पी नेता को थप्पड़ मारती हैं और एक ए एस आई को भी थप्पड़ मारती है, अब इस मामले में कार्रवाई की बात कही जा रही है, क्या सरकार कार्रवाई करेगी इस मामले में?
देखिए मयंक जी, ऐसा है कि अगर उनके खिलाफ इस तरीके का कोई मामला आया है तो ये सरकार के संज्ञान में भी आया है और मुख्य माननीय मुख्यमंत्री जी इस पर कार्रवाई करेंगे और जो करेंगे वो निर्णय मुख्यमंत्री जी को करना है। कानून सबके लिए एक बराबर है, ये बात कांग्रेस पार्टी मानती है और किसी को भी गलत आचरण करने का या कोई और तरीके से व्यवहार करने का अधिकार नहीं है। और अब इस ये बात चूंकि सरकार का मामला है, इसलिए इस मामले में मैं इतना ही कह सकता हूं कि सरकार इस पर कार्रवाई करेगी। सरकार को ही इस पर माननीय मुख्यमंत्री जी को निर्णय लेना है कि इस पर क्या कार्रवाई करना चाहिए और मैं समझता हूं कि माननीय मुख्यमंत्री जी न्यायोचित जो भी होगी वो कार्रवाई करेंगे।
जी, लेकिन फिरोज जी, जब उन्होंने बीजेपी नेता को थप्पड़ मारा था तब तो सरकार की तरफ से, पार्टी की तरफ से कलेक्टर की पीठ थपथपाई जा रही थी, उनकी वाहवाही हो रही थी, उनको इनाम देने की बात की जा रही थी, सम्मानित करने की बात की जा रही थी। और अब जब एक और मामला सामने आया कि उन्होंने ए एस आई को भी इसी तरह से थप्पड़ मारा, तो कहीं ना कहीं ये बात सामने आ रही है कि ये तो शायद उनकी आदत में शुमार है।
देखिए, अब जो उस टाइम में हुआ था, ये बात हमारे संज्ञान में आई थी कि कुछ लोगों ने उस पर आ, मतलब जो भी है महिलाओं के साथ अभद्रता की थी, फप्तियाँ कसी थी, ऐसा सुनाई दिया हमको। उस बात को लेके कांग्रेस पार्टी ने जो दोनों अधिकारी थे उनका पक्ष लिया था, इसमें सही है। और आज भी हम कहते हैं कि अगर जो हुआ था उस टाइम में, जो भी भीड़ के माहौल में हुआ था वो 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 उन्होंने अधिकारियों ने लिया था। लेकिन अब ये जो नया मामला आया है और इस पर पुलिस ने जो रिपोर्ट फाइल की है, तो इसको माननीय मुख्यमंत्री जी मैं समझता हूँ गहराई से देखेंगे और जो भी होगा वो न्यायोचित कार्रवाई वो करेंगे इस मामले में। कानून सबके लिए एक बराबर है, ये बात कांग्रेस पार्टी का कहना है। कानून हर व्यक्ति के लिए, चाहे आप हो, मैं हो, कलेक्टर हो, कोई भी हो, सबके लिए कानून, देश का कानून सबके ऊपर एक बराबर लागू होता है।
जी आशीष जी, जब थप्पड़ कांड ये हुआ था राजगढ़ में, एक दिन में ये दो थप्पड़ कांड हुए थे। बीजेपी नेता को थप्पड़ मारा गया था और फिर ए एस आई को थप्पड़ मारा गया था। बीजेपी ने काफी विरोध किया था इस घटना का और कार्रवाई की मांग उस समय काफी जोर शोर से की गई थी। बीजेपी के तमाम बड़े नेता वहां पहुंचे थे, लेकिन इस समय कांग्रेस पार्टी का पूरा सपोर्ट कलेक्टर के साथ था, साथ ही साथ आई ए एस पूरी लॉबी पूरी उनके साथ खड़ी हुई थी। अब जब ये घटना, दूसरी घटना सामने आई जहां पर जांच में ये सामने आ गया कि उन्होंने एक ए एस आई को थप्पड़ मारा था, तो अब जाके कहीं ना कहीं आई ए एस और I P S lobby आमने सामने नजर आ रही है। तो अब लग रहा है कि जो मांग आपके द्वारा की जा रही थी, आपकी पार्टी के द्वारा की जा रही थी कि कलेक्टर निधि निवेदिता पर कार्रवाई होनी चाहिए, अब लग रहा है कि ऐसी कोई कार्रवाई सरकार कर पाएगी।
देखिए, मैं कांग्रेस के प्रवक्ता जी की इस बात का भी समर्थन करता हूं। उन्होंने कहा है कि कानून सबके लिए एक समान है और देश का कानून सबके लिए सर्वोपरि है। आज ही उनकी कैबिनेट ने केंद्र सरकार से अनुरोध किया है कि सी ए ए को वापस लिया जाए।
एक तरफ दोहरा मापदंड कांग्रेस के नेता और सत्ता से जुड़े हुए लोग इस समय मध्य प्रदेश में अपना रहे हैं। आपको मैं बताना चाहूँगा कि ये जो घटना ए एस आई के साथ मारपीट की हुई थी वो एक बजे की थी और उसके बाद भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को कलेक्टर ने सरेआम थप्पड़ मारा।
जी।
जहां तक ये आरोप लगाए गए, पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह जी ने भी ट्वीट करके कहा था कि मैं कलेक्टर को बधाई देता हूं। पूरे वीडियो में कहीं भी आज तक ऐसा कोई वीडियो उपलब्ध नहीं हुआ जिसमें कार्यकर्ताओं के द्वारा महिला अधिकारियों की चोटी खींचने या बाल खींचने या अभद्रता करने जैसी कोई तस्वीर हमारे सामने आई हो। देखा जा रहा है, जिस भी वीडियो हमको उपलब्ध उसमें देखा जा रहा है कि कार्यकर्ता एक सामान्य तरीके से प्रोटेस्ट कर रहे हैं, आंदोलन कर रहे हैं, अधिकारी से बात कर रहे हैं, लेकिन जिन अधिकारियों के ऊपर कानून व्यवस्था को नियंत्रित करने की जिम्मेदारी है, जो पुलिस को ऑर्डर दे सकते हैं लाठीचार्ज का या अन्य किसी तरीके से प्रदर्शन को रोकने का, लेकिन उन्होंने खुद ने कानून को अपने हाथ में लिया। जिस पुलिस अधिकारी का फोटो मैं आपके माध्यम से देख रहा हूं, मेरे ख्याल से वो उनके पिता की उम्र के होंगे जिस कलेक्टर ने उनको थप्पड़ मारा है।
जी
किस तरह की मानवीयता का चेहरा वो एक बड़े प्रशासनिक अधिकारी के रूप में दिखाना चाहती है। हमारे मध्य प्रदेश की अगर हम बात करें तो बहुत सारे ऐसे प्रशासनिक अधिकारी हुए हैं जिनकी आज पूरे भारत में साख है। हम एम एन बुच साहब का नाम भूल जाते हैं, हम और भी कई सारे अधिकारी जिनको मैंने देखा है, सुना है, जिन्होंने अपनी सदाशयता से, जिन्होंने अपने व्यक्तित्व से प्रशासन में, शासन में और प्रदेश और देश में बहुत बड़ी ख्याति अर्जित की। क्या मध्य प्रदेश के आई ए एस के रूप में निधि निवेदिता हो या प्रिया वर्मा हो, मध्य प्रदेश का एक कलंकित चेहरा पूरी भारत को दिखाना चाहती हैं। वो चाहती तो वहां उस समय परिस्थितियों को हैंडल कर सकती थी, पुलिस को ऑर्डर दे सकती थी या संवाद के जरिए हल निकाल सकती थी, लेकिन जिस तरह से उन्होंने मारपीट की, जिस तरह से हम पूरी दुनिया ने उनको मारते हुए देखा, वो बहुत निंदाजनक है। हमने उस समय भी उसकी निंदा की थी और कलेक्टर पर एफ I R दर्ज करने की मांग की थी। जहां तक बात है कि आज अगर आ, सरकार और पुलिस कार्रवाई कर रही है जांच के आधार पर, तत्कालीन एस डी ओ पी ने जो जांच की है कि पुलिस अधिकारी को थप्पड़ मारा उसमें वो दोषी पाई गई है, तो जिस जांच के आधार पर उन पर एफ I R दर्ज की जा रही है उससे उसके बाद के भी वीडियो फुटेज हमारे पास है।
जी
हमारा कहना यह है कि आ, पुलिस अधिकारी के साथ साथ भारतीय जनता पार्टी के जिस कार्यकर्ता को, जिन पदाधिकारी को, जिन पूर्व विधायकों को उन्होंने मारपीट की है, उनकी तरफ से भी उस दोषी कलेक्टर और एस डी एम के खिलाफ एफ I R होना चाहिए। अकेला केवल पुलिस अधिकारी को मारने का मामला नहीं है, वो आम जनता और आम कार्यकर्ताओं से जुड़ा हुआ मामला है।
जी
यदि लोकतंत्र में इस तरह के प्रदर्शन पर मारपीट की कार्रवाई की जा रही है और उस पर कार्रवाई नहीं हो रही, केवल एक व्यक्ति की शिकायत पर, पुलिस अधिकारी की शिकायत पर कार्रवाई हो रही है, तो मैं कह सकता हूं कि सरकार इस मुद्दे से ध्यान भटकाने के लिए अधिकारी पर उस तरह की कार्रवाई कर रही है।
जी ठीक ठीक है। रविंद्र जी, जिस तरह से जो पूरा मामला था, हमने वीडियो फुटेज में तो देखा ही है कि किस तरह से बीजेपी कार्यकर्ताओं के साथ में मारपीट की गई, उनको थप्पड़ मारा गया कलेक्टर द्वारा। वहीं अब दूसरा जो मामला सामने आया उसमें पुलिस की जांच में ये साबित हो चुका है कि उन्होंने इस तरह से ए एस आई को थप्पड़ मारा था। तो ये दो थप्पड़ कांड कलेक्टर के नाम पर हैं। तो क्या साबित करना चाहती हैं कलेक्टर इन सभी चीजों से? क्या अपने आप को एक अलग छवि देना चाहती हैं कि उनके द्वारा इस तरह से खुलेआम थप्पड़ मारा जा रहा है, अधिकारी को मारा जा रहा है, पुलिस कर्मी को मारा जा रहा है, नेताओं को मारा जा रहा है, तो क्या साबित करना चाहती हैं वो इससे?
देखिए मयंक जी, ये बहुत गंभीर मामला हो गया है और अब आज जब डी जी पी का पत्र सामने आया है, इसके बाद इस मामले ने और कई सवाल खड़े कर दिए हैं।
जी
मैं पूछना चाहता हूं मध्य प्रदेश के डी जी पी से, पुलिस विभाग से, क्या एक अपराधी पर एफ आई आर करने के लिए मुख्यमंत्री की अनुमति की आवश्यकता क्यों पड़ रही है?
जी
यदि यह सिद्ध हो गया है कि एक एक अधिकारी ने दूसरे अधिकारी की पिटाई की है तो थाने को पूरा अधिकार है, एस पी को पूरा अधिकार है कि उनके खिलाफ एफ आई आर की जाए। ऐसा क्या है? क्या I P C दो बनी हुई है मध्य प्रदेश में कि एक सामान्य लोगों के लिए अलग I P C हो और आई ए एस अधिकारियों के लिए अलग I P C बनाई गई हो? क्या मध्य प्रदेश में डी जी पी ने आखिर पत्र क्यों लिखा? यही एक सवाल है मयंक जी। डी जी पी को सीधा निर्देश देना चाहिए था।
जी।
हालांकि मैं डी जी पी की तारीफ करूंगा कि उन्होंने कम से कम इतनी हिम्मत तो की है कि सरकार के संज्ञान में लाए और कहा है कि यह अपराध घटित हुआ है। दूसरा एक ये देखिए कि मध्य प्रदेश में हमने बी जे पी की सरकार देखी पंद्रह साल और अभी कमलनाथ जी की सरकार देख रहे हैं। हमने पहले ये महसूस किया था कि लगातार भारतीय जनता पार्टी के तमाम सारे नेता पदाधिकारी कहीं ना कहीं अधिकारियों पर दबाव डालते थे, मारपीट करते थे। विधानसभा में जानकारी आई कि करीब साठ सत्तर ऐसे मामले थे जहां अधिकारियों के साथ मारपीट हुई। कांग्रेस की सरकार आई तो हम देख रहे हैं कि अधिकारी कार्यकर्ताओं को मार रहे हैं। ये मध्य प्रदेश में आखिर हो क्या रहा है, इस पर भी विचार चिंता मतलब चिंतन करने की आवश्यकता है। देखिए, एक आई ए एस अधिकारी चाहे वो महिला हो या पुरुष हो, उसको यदि जिला सौंपा जाता है तो उसके कुछ दायित्व होते हैं, उसमें कुछ संवेदनशीलता होना चाहिए, उसमें कुछ सहन शक्ति होना चाहिए, उसमें कुछ संयम होना चाहिए। यदि यदि उनमें संयम नहीं है तो निश्चित तौर पर उन्हें जिला जिला सौंपने की गलती सरकार को नहीं करना चाहिए। मयंक जी, मैं आपके टीवी चैनल के माध्यम से यह कहना चाहता हूं कि गली के गुंडे में और एक आई ए एस अधिकारी में जो जिला संभालता है कुछ तो अंतर होना चाहिए। आखिर किस तरह से यह मारपीट, लगातार किसी पर भी हाथ हाथ उठा देना, ये निश्चित तौर पर बहुत ही ज्यादा आपत्तिजनक है।
जी
मैं तारीफ करूंगा डी जी पी साहब की, हालांकि मैं इस बात से भी संतुष्ट नहीं हूं कि केवल आपने पत्र लिख दिया, आपको सीधा सीधा एफ आई आर करने के अधिकार हैं, पूछने की कोई आवश्यकता नहीं है।
जी
लेकिन उन्होंने इतनी भी हिम्मत की है कि उन्होंने सरकार को सीधा सीधा बताया है कि इसमें जांच में यह पाया गया है कि कलेक्टर ने ए एस आई के साथ मारपीट की है और वो सिद्ध हो चुका है। ले आप मुझे बताइए, यदि ये सिद्ध हो गया है तो वो सिद्ध क्यों नहीं हुआ जो कार्यकर्ता के साथ उन्होंने किया है?
जी
निश्चित तौर पर उसके फुटेज है, तो दोनों मामलों में पत्र आना चाहिए था, एक ही मामले में पत्र क्यों आया है?
जी जी।
ये तमाम सारे ऐसे मुद्दे हैं जो मध्य प्रदेश में के राजनीतिक इतिहास में लिखे जाएंगे। अधिकारी, जो भी हमारे अधिकारी वर्ग हैं, इस मामले को एक बहुत बड़ा नजीर मान के चलना चला जाएगा।
पुनः मैं बोलता हूं कि आई ए एस अधिकारी पर तत्काल एफ आई आर होना चाहिए और ताकि दूसरे आई ए एस अधिकारी कम से कम इस तरह की गलती ना करें।
जी फिरोज जी, अब तो पुलिस की जांच में ये साबित हो चुका है कि उन्होंने ए एस आई को थप्पड़ मारा था, तो अब मामला दर्ज करने में कितना समय लगेगा? क्या वाकई मामला दर्ज होगा? क्या सरकार इस तरह का कदम उठाएगी कि ये मामला इस तरह से सामने आए कि अधिकारी हो चाहे कोई भी हो, अगर कानून हाथ में लेगा तो उस पर मामला दर्ज करेगा? क्या सरकार इस तरह का उदाहरण पेश करेगी?
देखिए, ये कांग्रेस की सरकार थी तो उनके उनके खिलाफ जांच रिपोर्ट भी आई है, वरना तो पुरानी सरकारों में तो पुलिस पिटती थी और जांच रिपोर्ट जो थी वो जो जो पुलिस पिटती थी वो पुलिस ही जो थी वो उसी के ऊपर मुकदमे दर्ज हो जाते थे। बालाघाट का मामला है, आपको रविंद्र जी बता देंगे, आज भी वो एडिशनल एस पी, एस डी ओ पी सबके सब फरारी काट रहे हैं और उनके परिवारजनों ने आंदोलन किया था, वहां जुलूस निकाला था बहुत बड़ा, क्योंकि पुलिस को ये अधिकार नहीं था तो पुलिस ने अपने परिवार के लोगों को भेज दिया था। तो ये जो मामला है, मैंने आपको फिर कहा, दोबारा मैं कह रहा हूं, ये सरकार के संज्ञान में आ गया है। माननीय मुख्यमंत्री जी को इस मामले में कार्रवाई करनी है, वो इस पर कार्रवाई करेंगे। क्यों पुलिस ने इसको यहाँ भेजा, कौन से किस कानून के अंतर्गत कि डी जी पी महोदय के पास पत्र आया और डी जी पी महोदय ने उसको गृह मंत्रालय को भेजा है, केंद्रीय गृह मंत्रालय को, <clears throat> तो वो क्या कानून है कि उसके वो जो उसके तहत इनके ऊपर एफ आई आर करने से पहले ये कोई अनुमति लेनी होती है या भेजना होता है, ये इसकी जानकारी मुझे नहीं है क्योंकि ये कानून का विषय है। लेकिन जो रविंद्र जी कह रहे हैं कि अगर ऐसा था तो एस पी वहां करा सकते थे, लेकिन उन्होंने नहीं किया। तो ये मामले को देख के जो भी है सभी बिंदुओं का परीक्षण करके सरकार इस पर कार्रवाई करेगी।
जी, लेकिन फिरोज जी सव, स, सवाल ये भी ये भी उठता है, चलो ये मामला था, ये बाद में मामला सामने आया है, अब जांच में ये सामने आ गया कि कलेक्टर ने थप्पड़ मारा था, लेकिन जो बी जे पी कार्यकर्ता को, बी जे पी नेता को जो थप्पड़ मारा गया वो तो सबके सामने है, वो कैमरे में भी कैद है, लेकिन सरकार उसका बचाव करती नजर आई, कहीं ना कहीं ये कहती नजर आई कि वहां पर कुछ उपद्रव की स्थिति बन रही थी, लेकिन जहां तक वीडियोस हमने देखे, जो स्थिति वहां देखी, इस तरह की कोई स्थिति वहां पर बनती नहीं नजर आई थी। कहीं ना कहीं ये देखा जा रहा था कि सरकार बचाने की कोशिश कर रही है, कलेक्टर की बचाव की कोशिश की गई है, कोई सबूत वहां पर नहीं दिखाई दे रहे थे कि वहां पर बदतमीजी कलेक्टर के साथ की गई, लेकिन ये जरूर इस चीज के सबूत सबके पास हैं कि कलेक्टर ने वहां पर थप्पड़ मारा। तो उस समय क्यों बचाव किया जाए? कम से कम इस मामले में पूछताछ की जा सकती थी, बात हो सकती थी कलेक्टर से, ये बात जानने की कोशिश की जा सकती थी कि इस तरह की घटना क्यों घटी, क्यों आपको हाथ उठाना पड़ा, लेकिन हमें वो नहीं देखने को मिला। हमें सरकार पूरी तरीके से बचाव की मुद्रा में नजर आई इसमें।
देखिए, सरकार कहीं बचाव की मुद्रा में नहीं थी। जो वो उस समय का लाइन ऑर्डर के सामने जो भीड़ में हो रहा था ये वो दिखा है।
कहीं अलग से किसी को बुला के ये किया गया हो ऐसा नहीं था। और हमको ये बात सामने आई है कि इसमें कार्यकर्ताओं ने बहुत कुछ बोला है उनको, और वो दोनों महिलाओं को प्रताड़ित हुई हैं, इस पर उसे उन्होंने जो है ये ये ये, ये, ये उनका रिएक्शन था। और आपने देखा ही था कि इनके जो मंत्री हैं यादव जी, उन्होंने भी कि, किस तरीके से बात की थी वहाँ, और वो उनके खिलाफ भी एफ I R दर्ज हुई है। तो ये मानने में कोई गुरेज नहीं।
नहीं ठीक है, वही मैं वही मैं कहना चाहता।
और पुलिस पुलिस उसकी भी, और एक चीज और है, और एक चीज है,
आप जो मंत्री थे, पूर्व मंत्री जिन्होंने अगर बयान दिया था तो उनके ऊपर एफ I R दर्ज हुई है, तो,
हाँ तो इसकी भी जांच चल रही
हर्बल
तो
है
है हर्बल हर्बल है
इस मामले में क्यों नहीं होता?
भाई, इसकी भी जांच चल रही है और इसकी भी जांच चलेगी।
हर्बल।
जब आप जब पुलिस इसकी भी इन्होंने एफ आई इन्होंने एप्लीकेशन फाइल की है संबंधित थाने में, भारतीय जनता पार्टी ने, इसकी भी जांच चल रही है।
हाँ ये
जांच रिपोर्ट आ जाने दीजिए, सामने दिख जाएगा आपको। और जब जांच रिपोर्ट आएगी तो फिर जो भी है वो सरकार उस पर कार्रवाई करेगी।
जी जी आशीष जी, जिस तरह से आपकी पार्टी के वरिष्ठ नेता थे, उन्होंने कुछ आपत्तिजनक बयान दिया था, उनके ऊपर तुरंत मामला दर्ज कर लिया गया, उनको गिरफ्तार भी कर लिया गया, लेकिन कलेक्टर द्वारा इस तरह से हाथ उठाया गया, उस मामले में कोई कार्रवाई नहीं की गई। तो क्यों सरकार, आपको लग रहा है कि बचाव की मुद्रा में है कलेक्टर को? क्योंकि एक अगर उनके ऊपर किसी ने कमेंट किया तो उस पर तो तुरंत मामला दर्ज हो गया, लेकिन जब कलेक्टर खुलेआम इस तरह से हाथ उठाती हैं, कार्यकर्ता की पिटाई करती हैं, अब तो दूसरा कांड भी उनका सामने आ गया है कि एक अधिकारी को भी उन्होंने थप्पड़ मारा है, तो क्यों सरकार इतना बचाव में उस अधिकारी के नजर आ रही है?
देखिए, हमने इतना दोहरा चरित्र किसी सरकार का इससे पहले नहीं देखा। कांग्रेस भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता कहीं पे आंदोलन भी कर रहे हैं, एक सौ चौवालीस का उल्लंघन बताकर बड़े बड़े नेताओं पर विभिन्न धाराओं में मुकदमे मध्य प्रदेश में दर्ज हुए, विधायकों पर दर्ज हो रहे हैं। लेकिन एक कलेक्टर जिसका वीडियो फुटेज मौजूद है, हजारों लोग जिसको थप्पड़ मारते हुए देख रहे हैं, उस पर एक महीने के आसपास समय होने के बाद भी किसी प्रकार की कार्रवाई नहीं हुई। ये इस बात की ओर संकेत करता है कि ये सरकार अधिकारियों को बचाने का काम कर रही है। इसलिए बचाने का काम कर रही है क्योंकि उनकी ट्रांसफर और पोस्टिंग जो हुई है उसमें भारी लेन देन हुआ है और इस कारण अधिकारी भी अपनी स्वेच्छाचारिता के साथ जिलों में काम कर रहे हैं, कांग्रेस के एजेंट के रूप में काम कर रहे हैं। मैं आपको कई सारे उदाहरण मध्य प्रदेश में बता सकता हूं कि बीजेपी से जुड़े हुए आदमी के खिलाफ एक तरफा कार्रवाई की गई। कई सारे अधिकारियों के ऑडियो वीडियो समय समय पर आते हैं जिसमें वे कहते हैं कि ये विपक्ष का आदमी है इसलिए इस पर कार्रवाई करना पड़ेगी। सरकार चलाना अलग विषय है, लेकिन सरकार को विरोधियों को निपटाने का सहारा बनाना, माध्यम बनाना, ये केवल कमलनाथ सरकार के समय हमको देखने के लिए मिल रहा है। और मैं ये कह सकता हूं कि जिस तरह से मध्य प्रदेश की छवि अधिकारियों के इस तरह जनता पर हाथ हाथ उठाने से राष्ट्रीय स्तर पर खराब हुई है, उसका यही एक रास्ता हो सकता है कि ऐसे अधिकारियों पर तत्काल सरकार कार्रवाई करे। किसका रास्ता देख रही है? संविधान में ऐसा कोई उपबंध नहीं है कि कलेक्टर पर एफ I R करने के लिए आपको किसी की अनुमति लेने की आवश्यकता पड़ेगी। जब डी जी पी लिख रहे हैं, एस डी ओ पी ने जांच की है और इस जांच में दोषी पाया है, तो कम से कम उस एस आई को मारने के खिलाफ एफ I R दर्ज हो। और जिस कार्यकर्ता को सरेआम मारा है हजारों लोगों के सामने, मैं जहां तक कानून को जानता हूं, थप्पड़ मारने का अधिकार या किसी को मारने का अधिकार भारत के कानूनों में किसी को प्राप्त नहीं है और इसलिए थप्पड़ मारना बहुत बड़ा अपराध है सार्वजनिक स्थान पर हजारों लोगों के सामने। और जिन लोगों को मारा गया है वो भारतीय जनता पार्टी के कई पूर्व विधायक के किसी मंडल के पदाधिकारी हैं।
जी
इन प्रतिष्ठित लोगों को यदि इस तरह से थप्पड़ किसी अधिकारी ने मारा है तो आज उस पर इतने दिनों तक कार्रवाई नहीं होना यह दर्शाता है कि अधिकारी I A S I A S ही होता है और एक आम आदमी आम आदमी होता है।
जी
इनके लिए नियम अलग है, इसके लिए नियम अलग है। अगर कमलनाथ सरकार वास्तव में पारदर्शितापूर्ण शासन मध्य प्रदेश में चलाने की गारंटी लेती है तो उनको इसे अधिकारियों पर तत्काल कार्रवाई करना चाहिए और भविष्य में इस तरह की घटनाएं किसी भी अधिकारी के द्वारा नहीं हो, ये तभी संभव हो पाएगा जब इस तरह के अधिकारियों पर कार्रवाई होगी।
जी रविंद्र जी, जिस तरह से पूरे मामले में आपने भी देखा, ये पूरा जो मामला सामने आया उसके बाद में कांग्रेस पार्टी और सरकार की तरफ से बहुत ज़्यादा तारीफ की गई कलेक्टर की, उनको क्या सम्मानित करने की बात की गई, और अब जब ये मामला सामने आया तो कार्रवाई की बात की जा रही। क्या सरकार के सामने कार्रवाई करना इतना आसान होगा? क्योंकि जब एक तरफ वो पहले उसी कलेक्टर की तारीफ कर रहे थे, उनको सम्मानित करने की बात कर रहे थे, और अब उन पर कार्रवाई की बात हो रही है, तो कितना मुश्किल होगा सरकार के ऊपर?
देखिए मयंक जी, मैंने पहले भी बोला था कि ये एक बहुत बड़ी नजीर बनने वाला है। यदि कार्रवाई होगी तो भी नजीर बनेगा और नहीं होगी तो भी ये बहुत बड़ा उदाहरण और बहुत बड़ी नजीर बनेगा। सवाल यह है कि आई ए एस अधिकारियों पर जो भी सरकार मध्य प्रदेश में रही, चाहे वो बी जे पी की रही हो या कांग्रेस की हो, जिस तरह अंधा विश्वास करते हैं, जिस तरह उन्हें बचाया जाता है आई ए एस अधिकारियों को, वही कारण है कि आज इस तरह की घटनाएं सामने आ रही हैं। मयंक जी, मैं बताना चाहूंगा कि अभी कुछ दिनों से मैं लगातार देख रहा हूं कि रीवा में नगर निगम कमिश्नर है सभाजीत यादव, आई ए एस अधिकारी हैं।
जी जी
वहां ऐसा लगता है कि वो कांग्रेस कार्यकर्ता के रूप में काम कर रहे हैं। इसके पहले हमने देखा था कि शिवराज जी के कार्यकाल में सिवनी में हमने एक कलेक्टर को देखा जो बेशक मुस्लिम थी, लेकिन वो चरण पादुकाएं सिर पर रख के इसलिए घूमी थी ताकि उनकी नौकरी बची रहे।
जी
यदि आई ए एस अधिकारी राजनीतिक दल के कार्यकर्ता के रूप में काम करेगा तो इस तरह की घटनाएं होंगी। मैं दोनों सरकारों से, दोनों पार्टियों से, मतलब दूसरी सरकार तो है नहीं, सरकार तो एक ही है, पर दोनों पार्टियों के नेताओं से निवेदन करना चाहूंगा कि देखिए, अधिकारी को अधिकारी की तरह रहने दिया जाए, ज्यादा अच्छा है। यदि आप उसको कार्यकर्ता की तरह काम लेने की कोशिश करेंगे तो इस तरह की घटनाएं मध्य प्रदेश में घटित होंगी।
जी।
हमने मध्य प्रदेश में कई उदाहरण देखे हैं, कई उदाहरण देखे हैं, लेकिन जो उदाहरण हमने राजगढ़ का देखा है, जिस तरह की गुस्सा उन्हें आती है, निवेदिता जी के बारे में मैंने कुछ और भी कई किस्से सुन रखे हैं कि एक जिले में वो सी ओ थी तो वहां जिला पंचायत के सरपंच को शायद उन्होंने दंड दंड बैठक लगवाई थी, कोई काम नहीं हुआ था। इस तरह के काम करना, यानी पर पीड़ा में कहीं ना कहीं आनंद की अनुभूति लेना, दूसरे को मारकर आनंद लेना, यदि इस तरह के अधिकारी मध्य प्रदेश की सेवा में हैं तो सरकार को इन अधिकारियों के बारे में विचार करना चाहिए। या तो इन्हें लूप लाइन बिठाएं, कार्यालय में बिठाएं, ये कम से कम फील्ड पोस्टिंग लायक अधिकारी तो नहीं है।
जी रविंद्र जी, जैसा कि आपने एक दो उदाहरण और दिए कि जो अधिकारी हैं वो सरकार के एजेंट के तौर पर नजर आ रहे हैं, जिस तरह से वो काम कर रहे हैं, तो ऐसी स्थिति क्यों बनती जा रही है? क्या सरकार का दबाव रहता है अधिकारियों के ऊपर और इसलिए सरकार के एजेंट के तौर पर कहीं ना कहीं उनका समर्थन करते हुए नजर आते हैं अधिकारी?
देखिए, आपने बहुत अच्छा सवाल पूछा है मयंक जी। मैं लगभग तीस पैंतीस साल से जो जर्नलिज्म कर रहा हूं और मेरी एक अनुभव है कि जो सीधी भर्ती के आई ए एस अधिकारी हैं वो कभी भी आज तक मध्य प्रदेश के इतिहास में कितनी भी बड़ी गलती कर लें, सारे अधिकारी मिलकर उसको बचा लेते हैं। वो भ्रष्टाचार में संलग्न हो जाएं, किसी के साथ मारपीट कर दें, कोई बड़े से बड़ा अपराध कर दें, आखिर ये क्यों होता है? इस बारे में विचार करने की आवश्यकता है। मध्य प्रदेश में कांग्रेस पार्टी लगातार पंद्रह साल तक ये बात कहती रही, कांग्रेस पार्टी, कि मध्य प्रदेश के अधिकारी भारतीय जनता पार्टी के साथ मिल गए हैं, भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता की तरह काम कर रहे हैं। ये बहुत बड़ा चुनावी मुद्दा था कि हमारी सरकार आएगी तो इन अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई होगी। मुझे बताइए, एक अधिकारी के खिलाफ भी कार्रवाई हुई क्या? अब जो अधिकारी आइडेंटिफाई थे कि वो कहीं ना कहीं शिवराज जी के कोर ग्रुप में हुआ करते थे, भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता के रूप में काम कर रहे थे, वही अधिकारी आज हम धीरे धीरे देख रहे हैं एक एक करके कमलनाथ जी के कोर कोठरी में आते जा रहे हैं। तो आखिर जो अधिकारी हैं वो एक दूसरे को मदद यहां करते रहे हैं। तमाम सारे आरोपों के बाद, चाहे बिजली खरीदी का आरोप जो कांग्रेस का सबसे बड़ा मुद्दा था, मतलब सरकार में आने के लिए उन्होंने सबसे बड़ा मुद्दा बनाया था, जिस अधिकारी संदिग्ध थे वही अधिकारी आज कमलनाथ जी के, के मतलब जो एकदम खास अधिकारियों में शामिल होते हैं, मैं नाम नहीं लेना चाहूंगा। यदि इस तरह का ही माहौल रहेगा मध्य प्रदेश में तो ये मान के चलिए कि जो मैंने हमेशा कहता रहा हूं, लिखता रहा हूं कि मध्य प्रदेश में तो कम से कम आई ए एस अपने आप को खुदा समझते हैं और लगभग वो वो चीज सामने दिखाई दे रही है।
जी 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 फिरोज जी, जिस तरह से रविंद्र जी ने भी कहा कि मध्य प्रदेश में आई ए एस अधिकारी अपने आप को खुदा समझने लगे हैं, कहीं ना कहीं समझना भी चाहिए क्योंकि कई ऐसे मामले हैं जिन आरोप लगे हैं अधिकारियों के ऊपर, लेकिन कार्रवाई हमने नजर नहीं आई है हमें। कई ऐसे मामले थे, ये तो एक मामला है, इससे अलावा भी कई ऐसे मामले हैं जिनको लेकर अधिकारी घिरते आए हैं, लेकिन जो कार्रवाई होनी चाहिए वो नहीं होती। क्या वजह है, क्यों अधिकारियों को बख्श दिया जाता है? क्या कानून सबके लिए अलग अलग है, आम आदमी के लिए अलग, अधिकारियों के लिए अलग, नेताओं के लिए अलग?
क्यों अभी विवेक अग्रवाल पे एफ आई आर किसने कराई होगा?
नहीं हुई एफ I R, नहीं हुई, नहीं हुई F I R, नहीं हुई, एफ I R नहीं हुई, F I R नहीं हुई।
ये ई ओ डब्ल्यू में एफ I R हुई है, ई ओ डब्ल्यू में एफ I R हुई, क्या हुआ है फिर?
मैं फिर बोल रहा हूं, केवल प्राइमरी इंक्वायरी अभी रजिस्टर्ड की गई है, एफ I R नहीं हुई है वो।
हाँ हाँ, तो वो प्राइमरी इंक्वायरी रजिस्टर्ड है ना, तो ये तो ये ई ओ डब्ल्यू में ई ओ डब्ल्यू में ये नियम है कि पहले जब भी आप कोई भी फाइल आती है तो उसको प्राइमरी इंक्वायरी में लेते हैं और प्राइमरी इंक्वायरी के बाद रजिस्टर्ड हो जाती है और ये उनके उनके खिलाफ रजिस्टर्ड हो जाएगी।
और आपको मैं बता रहा हूं, ये इस तरह का माहौल माहौल बनाया गया है। देखिए
आप ये देख लीजिएगा, क्योंकि उन्होंने जो किया है, उन्होंने किसी भी कंपनी, हाँ हाँ हाँ, तो आपको आप ही को पता है ना ये बात।
देखिए देखिए भैया, ये पूरा मामला मेरा उठाया हुआ है, मध्य प्रदेश का पूरा मीडिया जानता है, और इसके बाद भी मैं आपको सारे दस्तावेज होने के बाद भी एफ I R नहीं हो रही है। आप क्या कहेंगे?
देखिए, सारे दस्तावेज हैं, लेकिन वो प्राइमरी इंक्वायरी में है और उस मामले का निराकरण करना पड़ेगा। या तो ई ओ डब्ल्यू कहेगा नहीं है या तो ई ओ डब्ल्यू कहेगा हाँ है, दोनों में से कोई एक बात तो कहना पड़ेगी। आउटराइट तो उसको बाहर नहीं कर सकते, ई ओ डब्ल्यू को सरकार भी नहीं कह सकती। ये तो आप भी बेहतर जानते हैं कि आप इस इस मामले का निराकरण इतने दिन में कर दीजिए, है वो जी ए डी के अंडर में, लेकिन नहीं किया जा सकता। दूसरा, ये जो निधि निवेदिता है जिनके बारे में बात की जा रही, मैं ये कहता हूं, ठीक है, जो इन्होंने किया वो अलग है, मैं उनका प्रवक्ता भी नहीं हूं, लेकिन इन्होंने राजगढ़ जिले में बहुत सारे रिमार्केबल काम भी किए। पांव आसमान पर करके एक इन्होंने जो एक इसकी योजना लाई जिसका Guinness Book of World Record का भी जिक्र आता है, उसमें इन्होंने सभी महिलाओं को साक्षर कर दिया।
नहीं फिर फिर नहीं नहीं फिरोज जी, अगर अच्छा काम किया है तो उसकी तारीफ होगी, लेकिन अगर कोई गलत
सुनिए आप, सुनिए, सुनते नहीं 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 नहीं
किसी
काम
नहीं नहीं
को यह अधिकार नहीं मिल
किया है तो उसकी सजा भी
देखिए,
जाता
मिलनी चाहिए।
नहीं नहीं, ये ये मैंने भी नहीं कहा कि भारत के संविधान में उनको अधिकार मिल जाता है, ये बात मैं भी नहीं कहता।
भारत के संविधान में।
ये यह बात ये भी मैं नहीं कहता कि ऑन ड्यूटी वो है ना कानूनों का उल्लंघन करके कोई कार्य कर सकती है, ये बात मैं भी नहीं कहता। लेकिन अगर कोई ये आक्षेप लगाए सरकार पे कि आपने इस अधिकारी को इसलिए बिठा रखा है क्योंकि साहब ये तुम्हें भारी धन धनराशि दी है इसलिए आप इनको हटा नहीं रहे, ये इन्होंने काम किया। मैंने इनको ये भी देखा है, मैं भी मैं भी आप पत्रकारिता के कई सारे ग्रुपों से जुड़ा हुआ हूं, मैंने इनको ये भी देखा है कि ये ऑन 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 स्पॉट जाके जे सी बी सामने चलवाती हैं, अपने सामने सफाई करवाती हैं। इन्होंने जिस तरीके से गैयें जो बैठा करती थी नेशनल हाईवे पे, उसके उसको लेके जो कार्रवाई की और नेशनल हाईवे को साफ कराया और गैयों के संरक्षण के लिए काम किया, पानी के संरक्षणों के लिए, तालाब के लिए राजगढ़ जिले में काम किया, बहुत पानी की स्थिति खराब है वहां। तो ऐसा नहीं कि उन्होंने काम नहीं किए, काम तो उन्होंने भी रिमार्केबल बहुत अच्छे काम भी किए, अच्छे अधिकारी के रूप में। ये उनकी गलती है ऐसा मुझे लगता है, क्योंकि अगर पुलिस ने रिपोर्ट दी है तो सरकार को इस पर कार्रवाई करेगी और वो होना भी चाहिए।
जी आशीष जी, जिस तरह से फिरोज जी ने सीधे तौर पर कह दिया कि उन्होंने बहुत अच्छे काम किए हैं, बहुत सारी चीजें की हैं, कहीं ना कहीं फिर वही बात सामने आ गई कि बचाव की मुद्रा में नजर आ रहे हैं, क्योंकि पहले भी जिस तरह से पूरा जब मामला सामने आया तब भी वही बचाव की मुद्रा, और आज भी हम जिस तरह से debate में देख रहे हैं कि कहीं ना कहीं खुलकर उस चीज का विरोध नहीं किया जा रहा है। आज कोई गलती की है तो उसकी बात तो कर की जा रही, लेकिन साथ साथ में उनके अच्छे काम भी गिनाए जा रहे हैं। हम ये नहीं कहते कि किसी अधिकारी ने अच्छे काम नहीं किए होंगे, बिल्कुल किए होंगे, लेकिन कहीं ना कहीं उसको अधिकार नहीं मिल जाता है कि वो किसी पर हाथ उठाए। तो क्या लगता है अब जिस तरह से फिरोज जी भी जो बचाव की मुद्रा में नजर आ रहे हैं, सरकार भी बचाव की मुद्रा में नजर आ रही थी, फिर वही सवाल उठता है कि क्या कार्रवाई कर पाएगी ये सरकार, क्योंकि अभी तक इस मामले में सरकार बचाव की मुद्रा में थी और अभी भी उसी तरह से नजर आ रही है।
देखिए, जहां तक मैं जानता हूं, चाहे मेरे जिले की बात हो या प्रदेश के अन्य जिलों की बात हो, जितने प्रमुख अधिकारी बड़े बड़े पदों पर पदस्थ हैं उनको ये कहा गया है कि आपको विपक्ष के खिलाफ बहुत तीव्रता के साथ कार्रवाई करना है, विपक्ष को दबाना है। जहां कहीं भी आपको इस तरह के प्रोटेस्ट दिखते हैं, इस तरह के लोग दिखते हैं, उनके ऊपर तत्काल कार्रवाई करना है। ये हम अपने पूरे मध्य प्रदेश में होते हुए देख रहे हैं। इसलिए मुझे ऐसा लगता है कि इन कलेक्टर साहिबा को भी ये ऊपर से अनुमति हो, मिली होगी कि अगर इस तरह का कोई प्रोटेस्ट होता है तो आप जिस लेवल पर जाकर के कार्रवाई करना चाहें आप करो। तो कहीं ना कहीं सरकार का भी उसमें मौन स्वीकृति इस तरह की कार्रवाइयों में है, क्योंकि उसके ठीक बाद जो इस समय power centre number two Madhya Pradesh में दिग्विजय सिंह जी हैं, उनका ट्वीट आना इस बात की तरफ संकेत करता है कि कहीं ना कहीं उन्होंने उनकी कार्रवाई की सराहना भी की। और कार्रवाई चूंकि इतना बड़ा प्रोटेस्ट जिले में यदि हो रहा है तो वरिष्ठ नेताओं के जो सत्ता से जुड़े हुए उनके संज्ञान में होगा और उन्होंने निर्देश दिए होंगे कि आपको इस तरह से इस विरोध प्रदर्शन को दबाना है। तो मुझे ऐसा लगता है कि कांग्रेस के नेताओं की शह पर, सत्ता की शह पर अधिकारी इस तरह से मध्य प्रदेश में बेलगाम हो रहे हैं, लेकिन अच्छे काम करने के लिए ही उन्हें इतनी बड़ी प्रशासनिक सेवा के लिए चुना गया है।
जी
और जब इतने बड़े लेवल पर वो पहुंचे हैं तो उनको संयम और धैर्य का परिचय देना चाहिए। उनके समाज के प्रति किए गए अच्छे काम तभी मायने रख पाएंगे जब वो कोई इस तरह की गलती ना करें, अन्यथा उन्होंने अपने जो दोहरा चरित्र दिखाया है, जो दूसरा रूप उन्होंने अपनी सेवा का दिखाया है, कहीं ना कहीं उसे तो किसी भी रूप से भारत में कोई भी नागरिक या दुनिया में कोई भी उसको सराह सराहना नहीं दे सकता। इसलिए इतने बड़े प्रशासनिक अधिकारी को जिस तरह के व्यक्तित्व का होना चाहिए, वो व्यक्तित्व कहीं ना कहीं इन कलेक्टर महोदय का उस दिन देखने के लिए नहीं मिला। और पहले भी इस तरह की कुछ कंप्लेंट्स उनके खिलाफ दर्ज हुई हैं।
जी
तो मेरा तो कहना यही है कि अविलंब इस मामले में कार्रवाई होना चाहिए थी, अविलंब सरकार ने कार्रवाई नहीं की, मतलब वो अधिकारियों को बचाना चाहती है। और अब यदि किसी प्रकार से कार्रवाई करना भी चाहती है तो केवल वो मुझे ऐसा लगता है कि नाम मात्र की कार्रवाई करके सरकार इतिश्री करेगी।
जी हाँ, लेकिन उसमें उसमें भी एक जी
मयंक जी मयंक जी ऐसा था कि सिंगरौली में वीडियो वायरल हुआ था कि इन्हीं कलेक्टर महोदया ने उठक बैठक लगवाई थी पंचायत सचिव से, एक टॉयलेट का जो शौचालय है उसका उसका जो है निरीक्षण करने गई थी, वो बहुत जबरदस्त वायरल हुआ था वो वीडियो।
जी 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 जी
जब अगर शिवराज सिंह जी ये कार्रवाई कर लेते तो आज कम से कम ये हमारे गले में घंटी नहीं बंधती। <laughs> जब तो शिवराज जी ने इस मामले में कार्रवाई नहीं की। अब आज <laughs>
देखिए, हमारी सरकार के समय विधायकों की भी अगर अधिकारियों से विवाद हुआ तो उन पर भी एफ I R हुई है, कई सारे उदाहरण भरे पड़े हैं, ऐसा नहीं है।
बहुत बहुत सारे ऐसे भी हैं कि नहीं हुआ है, सी सी टी वी फुटेज
एक
आपके समय तो रोज हो रहा है,
में देवास का है, देवास का मामला है।
एक मिनट, एक मिनट मयंक जी, एक उदाहरण, एक मिनट मयंक जी, मयंक जी, मयंक जी, एक
आपके समय रोज हो रहा है, अधिकारी मंत्रियों के पैर पड़ रहे हैं।
जी जी
उदाहरण बताइए, पंद्रह साल में एक आई ए एस के खिलाफ भ्रष्टाचार की एक एफ आई आर आपके कार्यकाल में हुई हो?
क्या सारे सारे ईमानदार थे पूरे?
हमारे टीनू जोशी का उदाहरण है, दोनों पर
टीनू जोशी का आपने नहीं किया, इनकम आयकर विभाग ने किया दिल्ली से। आप सुनिए, आपने नहीं पकड़ा, ना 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 ना,
कई सारे कई सुनिए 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 सुनिए
नहीं नहीं नहीं, वो आपका नहीं है, आपका
आयकर विभाग का नाम हो।
आर्थिक, एक मिनट मेरी बात सुनिए, आर्थिक मामलों में कार्रवाई करने में आप भी समझते हैं एक जांच होती है, लेकिन ये क्रिमिनल ऑफेंस है, उसको थप्पड़ मारा गया, इसके विजुअल्स दिख रहे हैं, इसका वीडियो दिख रहा है, इसमें आप किसके
नहीं है। देखिए, भ्रष्टाचार भी क्रिमिनल ऑफेंस है।
आपने कहा कि एफ I R की, इसलिए पूछा मैंने।
किसका इंतजार कर रहे हैं? नहीं, एफ I R होगी, बिल्कुल जांच चल रही, बहुत सारे मामलों की फाइल इस समय कांग्रेस की सरकार के पास है, करिए ना आप कार्रवाई। हमारे समय अगर इस तरह के मामले आए होंगे तो हमने भी कार्रवाई की होगी, मैं आपको अभी विस्तार से नहीं बता सकता, लेकिन उस मामले से यह मामला अलग है।
जी ठीक।
चलिए,
फिरोज जी, जिससे आप बात कह रहे थे कि शिवराज सरकार में अगर कार्रवाई कर दी जाती है इस मामले में तो कहीं ना कहीं ये घंटी हमारे गले में नहीं बनती। अब घंटी तो बंध गई है, तो अब क्या सरकार उतारेगी इसको?
देखिए मैं, मैं देखिए मैंने साफ कहा है इसमें कि जो भी निर्णय होगा कमलनाथ जी न्यायोचित कार्रवाई करेंगे, सरकार न्यायोचित कार्रवाई करेगी। आप इस बात के लिए आश्वस्त रहिए। अब चूंकि भारतीय जनता पार्टी को हर बात को बहुत तेजी से बोलने, बहुत तेजी और बहुत जल्दी में कोई भी चीज़ की जल्दी में रहती है। कमलनाथ जी के ऊपर जब भी इन्होंने कहा ये ऐसा नहीं हुआ वैसा नहीं हुआ, आप इंतजार कीजिए, आपके सामने सरकार जो है हर बात कहेगी। आज भी उन्होंने कहा गृह मंत्री महोदय ने कि इस मामले में कमलनाथ जी जो है वो निर्णय करेंगे, तो आप इंतजार कीजिए, आएगा इसमें मुख्यमंत्री महोदय निर्णय करेंगे, आप देखिएगा।
नहीं, लेकिन फिरोज जी फिरोज जी
कमलनाथ जी तक जाने की आवश्यकता क्या है इस निर्णय के लिए?
नहीं, ये ये कानून मुझे भी नहीं मालूम कि एस पी ने किस हाल क्यों भेजा।
दिक्कत यही होती है कि आज अगर ये कोई आम आदमी होता तो अभी उस पर तुरंत कार्रवाई हो जाती है।
फिर ये
आज एक कलेक्टर ने किया है तो उस पर इतनी देर लग रही है। आज बीजेपी के वरिष्ठ नेता थे, उन पर तो तुरंत एफ I R कर दी, तो फिर कलेक्टर पर क्यों नहीं हो पा रही है?
देखिए, कलेक्टर ने स्वयं एफ I R कराई इस मामले में और उनको उनके ऊपर एफ I R हुई।
जी
ऐसा नहीं है कि जो भारतीय जनता पार्टी ने जिन जो जिन जिन मामलों को लेके थाने में आवेदन दिया उस पर का जांच नहीं हो रही है, या ए एस I ने जो आवेदन दिया उस पर जांच नहीं हुई।
तो इस मामले में अभी तो इस मामले में जब भी बीजेपी ने भी आवेदन दिया था इस मामले में, लेकिन एफ I R दर्ज नहीं हुई थी उसमें।
नहीं, आप आप क्या आपका देखिए आप आपका आप आपका इतना कहना यह है कि जांच हुई, तो जांच तो प्रशासन ने ही की है ना, कलेक्टर ने ही, एस पी ने ही वहां जांच करवाई है और एस पी ने ही अपने अधिकारियों के मातहत अधिकारियों को निर्देश दिए कि इसकी जांच की जाए, तो जांच तो हुई है, जो भी उसकी प्रतिवेदन है वो भी आया है।
ले, ले, लेकिन लेकिन इसमें एक चीज आप ठीक है, वो ए एस I को थप्पड़ मारा गया उस मामले में जांच में ये साबित हो गया है कि कलेक्टर ने थप्पड़ मारा था, लेकिन दूसरा जो मामला था जो बीजेपी नेता को थप्पड़ मारने का था, उस मामले में क्या जांच हुई है?
सुनिए सुनिए अब आप आप जो क्या
क्या उस मामले में उस मामले में जांच नहीं होनी चाहिए थी?
देखिए
उस मामले में एफ I R नहीं होनी चाहिए
देखिए उसकी भी जांच चल रही है, जो भी मामला होगा वो सामने आ जाएगा और अगर जिन लोगों ने फप्तियां कसी हैं वो भी अंदर जाएंगे। ऐसा भी नहीं है कि अगर आप महिलाओं के साथ बदतमीजी करोगे तो छोड़ दिया जाएगा। बाहर महिलाओं को के साथ बदतमीजी कमलनाथ जी की सरकार में कतई कैसे भी बर्दाश्त नहीं की जाएगी, ये बात तो आप स्पष्ट कर लीजिए।
थी? जी
दूसरी बात, आप जो मामला कह रहे हैं तो आप जो भारतीय जनता पार्टी है वो जल्दबाजी में रहती है, वो जल्दबाजी में वो बात कर रहे हैं। हमारा तो इतना कहना है कि इस पर कार्रवाई हुई है, आगे इसकी संपूर्ण कार्रवाई है, आप है वो संपूर्ण कार्रवाई है, आप इंतजार कीजिए, जो भी होगा वो आपके सामने आएगा।
जी र, र, रविंद्र जी इस पर कुछ प्रतिक्रिया देना चाह रहे थे।
नहीं नहीं मैं मैं ये बताना चाह रहा हूं कि मैंने दोनों सरकारों को बहुत नजदीक से देखा है और जहां तक आई ए एस I P S अधिकारी पटवा जी बोला करते थे कि ये ऊंट की सवारी है, जब तब तक आप हिचकोले लेने नहीं सीखेंगे इनकी सवारी करना बहुत मुश्किल है।
जी जी जी
मैंने गौर साहब को देखा कि गौर साहब जब आ, मंत्री रहे हैं तो उन्होंने बड़ा कंट्रोल में रखा अधिकारियों को। मैंने अर्जुन सिंह जी का कार्यकाल देखा, वो चश्मा उतारते थे और अधिकारी समझ जाता था कि सरकार क्या चाहती है। लेकिन शिवराज सिंह बड़े भोले या सहज मुख्यमंत्री थे और अधिकारियों ने पंद्रह साल काफी मजे लिए। लेकिन मैं अब ये देख रहा हूं थोड़ा सा बदलाव आया है और बड़ा इसको बगैर बताए शायद ये कंप्लीट नहीं हो पाएगा। कमलनाथ जी ने कुछ सख्ती जरूर शुरू की है। अब ये सख्ती कब तक चलेगी, कितने दिन चलेगी, कितने आगे बढ़ेगी, पर मैंने ये देखा कि मध्य प्रदेश की सबसे भारी भरकम बहुत ज्यादा स्ट्रांग अधिकारी गौरी सिंह, उनने भी गलती की तो एक मिनट लगाया हटाने में। उन्होंने धमकी दी नौकरी छोड़ना चाहती है, कल छोड़े तो आज छोड़ दीजिए, वो नौकरी छोड़ गई, कोई चिंता नहीं की कमलनाथ जी ने। हमने इंदौर में देखा कि इंदौर में जब भूमाफिया के खिलाफ कार्रवाई हो रही थी और यदि ये पाया गया कि कहीं ना कहीं वहां के ए डी जी कपूर साहब ने यदि गलती की है तो उनको हटाने में एक सेकंड नहीं लगाया। हमने देखा होशंगाबाद का किस्सा कि होशंगाबाद में एक कलेक्टर ने एस डी एम को प्रताड़ित किया, तमाम सारे अखबार में खबर छपी, संभाग आयुक्त को उन्होंने जांच का जिम्मा सौंपा। उन्होंने जब जांच को रफा दफा करने की कोशिश की तो मैंने देखा कि कलेक्टर और संभाग आयुक्त दोनों हटाए गए होशंगाबाद से। यदि सरकार इस तरह से सख्त कार्रवाई करेगी, और मैं अब पुनः कमलनाथ जी से यह अपेक्षा करता हूं कि जैसा डी जी पी ने कहा है यदि उसके अनुसार कार्रवाई होती है, एफ आई आर होती है, तो निश्चित तौर पर जो उनकी छवि बन रही है एक सख्त प्रशासक की, वो छवि और ज्यादा निखर के सामने आएगी।
जी आशीष जी, जिस तरह से जो पूरा मामला सामने आया था उसके बाद में बी जे पी ने काफी आंदोलन किया था, कलेक्टर पर मामला दर्ज करने की मांग की थी, लेकिन जैसा कि सरकार की तरफ से कोई कदम नहीं उठाया गया, फिर ये मामला भी ठंडा पड़ता चला गया। अब ए एस आई पर थप्पड़ को लेकर मामला दर्ज करने की मांग फिर से उठी है, डी जी पी ने पत्र लिखा है, तो अब एक बार फिर से क्या भारतीय जनता पार्टी की तरफ से ये मांग की जाएगी, ये मांग उठाई जाएगी कि जो बी जे पी कार्यकर्ता के साथ मारपीट की गई है उस पर भी एफ आई आर की जाए, क्योंकि कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी विपक्ष पूरी तरीके से खामोश होकर बैठ गया था इस मामले में। आपकी पार्टी का एक नेता है जिसके साथ में कलेक्टर द्वारा इस तरह से मारपीट की गई, तो अब पार्टी का क्या रुख रहेगा इस मामले पर?
भारतीय जनता पार्टी कतई खामोश नहीं है। मुझे ऐसा लग रहा है कि चूंकि राजगढ़ दिग्विजय सिंह जी का गृह जिला है और कहीं ना कहीं कमलनाथ जी भी शायद इस कारण ही निर्णय नहीं ले पा रहे हैं कि उस कलेक्टर पर कर, क्या कार्रवाई की जाए, और इसी कारण वो कलेक्टर अभी तक कार्रवाई से बची हुई है।
जी
जहां तक बात है, हमने हमारे कार्यकर्ताओं की लड़ाई राजगढ़ में जाकर लड़ी और अल्टीमेटम भी दिया था कि अगर कार्रवाई नहीं होगी तो हम और बड़ा आंदोलन प्रदेशव्यापी स्तर पर खड़ा करेंगे। हम देख लेते हैं आने वाले दो चार छः दिनों में अगर कार्रवाई नहीं होती है तो वापस से पूरे मध्य प्रदेश स्तर के आंदोलन की रूपरेखा बनाई जाएगी, क्योंकि सरकार का जो जुल्म है वो कार्यकर्ताओं पर टूट रहा है और भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता किसी भी परिस्थिति में अन्याय के खिलाफ चुप होकर नहीं बैठ सकता। ऐसी घटना ऐसी जितनी भी घटनाएं मध्य प्रदेश में रोज हो रही हैं उन सब की जानकारियां जुटाई जा रही है और बहुत जल्दी इन सब घटनाओं को लेकर प्रदेश स्तर पर एक बड़ा आंदोलन खड़ा किया जाएगा।
जी फिरोज जी, इस मामले में कार्रवाई की बात कही जा रही है, जैसा कि आप भी कह रहे हैं कि थोड़ा समय लगेगा लेकिन कार्रवाई की जाएगी, लेकिन हम अक्सर यही देखते हैं कि समय ही लगता है, कार्रवाई नहीं होती। बार बार बात वही कही जाती है कि जांच चल रही है इस मामले में, उसके बाद कार्रवाई की जाएगी। हमेशा जांच ही चलती रहती है, किसी अधिकारी पर कोई ऐसी बड़ी कार्रवाई की गई हो यह हमें नजर नहीं आता। तो क्या इस मामले में उदाहरण सरकार को पेश नहीं करना चाहिए?
देखिए, बड़ी कार्रवाई का आशय क्या है भाई? जो गवर्नमेंट सेक्रेटरी रैंक के अधिकारी हैं, हटा दिया उनको पदों से, हटा के लूप लाइन पोस्टिंग्स दे दी, बहुत सारों को दी, एम के शुक्ला को दी जो डायरेक्टर थे इसके कृषि विभाग के, आर के शुक्ला, एम के शुक्ला हैं शायद, हाँ, उन, उनको दी, प्रशासन अकादमी में भेज दिया, उन्होंने एक पत्र निकाला था।
आर के आर के सॉरी
तो बहुत सारे ऐसे मामले हैं। सरकार जो है, जो देखिए ये ब्यूरोक्रेसी है, कार्यपालिका का संविधान में अपना एक स्तंभ है, हम लोग जो है वो विधायक से आते हैं, विधायिका का अपना स्तंभ है, मीडिया का अपना है और न्यायपालिका का अपना है।
जी
चारों एक दूसरे के काम में अगर हस्तक्षेप करने लगेंगे बहुत ज़्यादा तो पूरा जो ताना बाना है वो बिगड़ जाएगा। इसलिए कुछ चीज़ों की सरकार भी मर्यादाएं रखती है।
जी
आप इस बात को भी समझिए कि मर्यादाएं रखती हैं, लेकिन ऐसा भी नहीं है,
लेकिन आप जिस तरह से कह रहे कह रहे हैं हस्तक्षेप, हस्तक्षेप ही तो हो रहा है अभी इस समय, इसीलिए तो चीजें बिगड़ रही हैं।
नहीं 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 बिगड़ नहीं रही है। आप देखिए, कार्यपालिका थी, कार्यपालिका ने अपना काम किया, अब वो हम तक आई है, हम उस पर जो भी होगा माननीय माननीय मुख्यमंत्री जी उस पर निर्णय लेंगे। लेकिन ऐसा नहीं है कि सरकार में ब्रेक चेक नहीं है। अब आप आप मीडिया हैं, आप कलेक्टर के खिलाफ न्यूज़ चला रहे हैं, क्यों चला रहे हैं? क्योंकि आप स्वतंत्र हैं इस मामले बात को लेके, संवैधानिक अधिकार है ये आपका, तो आप आप भी एक स्तंभ है। तो ये ये ऐसे ऐसे सब चीज़ों को, और हमको ये सम्मान देना पड़ेगा आपको, मीडिया को, कि मीडिया अपनी बात कहेगा तो आप कह रहे हैं। तो ये सब चीज़ें जो हैं एक दूसरे को सम्मान देके और एडजस्टमेंट के साथ चलानी पड़ती है। अगर आउटराइट आप ऐसे बिल्कुल सीधे सीधे कार्रवाई करने लगेंगे, कलेक्टर को भी एक दिन में हटा देंगे, तो सब चीज़ें का जो सेटलमेंट है वो बिगड़ जाता है। लेकिन जब भी कलेक्टरों ने गलतियाँ की हैं तो हमारी सरकार ने कार्रवाई भी की है, तुरंत हटाया भी है।
जी रविंद्र जी, जिस तरह से इस पूरे मामले को लेकर आशीष जी ने भी सवाल उठाए थे, तो कहीं ना कहीं सरकार का हाथ कलेक्टर के साथ है, कहीं ना कहीं जो कार्रवाई वहां पर हुई है, जो आंदोलन को दबाने की कोशिश जो वहां पर की गई थी, तो कहीं ना कहीं उनका ये कहना था कि सरकार की तरफ से उनको गाइडलाइन दी गई थी कि इस तरह से आंदोलन को दबा दिया जाए और उसी दौरान ये घटना हुई और इसी वजह से सरकार कहीं ना कहीं बच रही है इस पूरे मामले पर कार्रवाई करने के लिए, क्योंकि कहीं ना कहीं अगर ये घटना जो सामने आई है वो उसके पीछे कहीं ना कहीं सरकार का हाथ है।
देखिए मैं कि ये तो बिल्कुल सही है कि मध्य प्रदेश में जहां जहां सी ए ए को लेकर भारतीय जनता पार्टी के प्रदर्शन हुए थे, प्रशासन को मौखिक निर्देश थे।
जी
बाकी कांग्रेस की एक विचारधारा है, भारतीय जनता पार्टी की एक विचारधारा है। मध्य प्रदेश में चूंकि सरकार कांग्रेस की है तो निश्चित तौर पर उस विचारधारा के तहत ये सारे संदेश थे कि भाई भारतीय जनता पार्टी के लोग बगैर अनुमति के यदि प्रदर्शन करते हैं तो उनको रोका जाए, अनुमति लेके करते हैं तो उनको एक सीमा में रखा जाए। निश्चित तौर पर इस तरह के निर्देश रहे होंगे और कलेक्टर ने भी उन निर्देशों के अनुसार कार्रवाई की होगी। इन तमाम चीज़ों के बाद भी कलेक्टर को ये अधिकार नहीं है कि सार्वजनिक तौर पर एक सम्मानित कार्यकर्ता को आप चांटा मार दें या उसके पहले एक ए एस आई को चांटा मार दें। एक चीज और है जिसको समझने की आवश्यकता है इस प्रोग्राम में, और वो ये है कि इस पूरा जो पत्र है डी जी पी का वो कैसे बाहर आया, क्योंकि डी जी पी डेली पत्र लिखते हैं गृह विभाग को, हर चीज के लिए पत्र लिखते हैं और मेरे ख्याल है दिन में क्या महीने में बीस पच्चीस पचास पत्र जाते हैं, उनमें उन वो पत्र तो मीडिया में नहीं आते हैं।
जी
अचानक ये पत्र मीडिया में क्यों आया, इसको भी समझने की आवश्यकता है। मुझे मयंक जी कहीं ना कहीं लगता है कि मध्य प्रदेश में आई ए एस और I P S association जो है वो कहीं ना कहीं उनके बीच में भी द्वंद्व की स्थिति बनी हुई है।
जी।
कमलनाथ जी को उन्होंने I P S association ने तैयार कर लिया था कि मध्य प्रदेश में वो है पुलिस कमिश्नर प्रणाली लागू करने के लिए। कमलनाथ जी मेरे ख्याल से सैद्धांतिक रूप से सहमत भी हो गए थे, लेकिन बाद में आई ए एस एसोसिएशन ने लगातार उन पर दबाव बनाया, तमाम सारे अधिकारियों ने बनाया, कई मंत्रियों से पत्र लिखाए गए, विधायकों का समर्थन मंगवाया गया और वो जो एक घोषणा होने वाली थी वो रोक दी गई। इसके बाद से I P S association भी कहीं ना कहीं आई ए एस से खपा है और कहीं ऐसा ना हो कि कलेक्टर मोहरा बन जाए इन दो एसोसिएशन को लेकर। यह भी समझना है, मैंने जैसा बताया कि डी जी पी चाहते थे इस बात को मौखिक रूप से भी बता सकते थे, सी एम की जानकारी में ला सकते थे। आज ये ये सवाल उठ रहा है कि यदि डी जी पी पत्र लिख रहे हैं, क्योंकि ऐसे बहुत सारे मामले हैं जिसमें मुख्यमंत्री के मौखिक निर्देश पर डी जी पी नीचे निर्देश देते हैं कि एफ आई आर होनी है नहीं होनी है, बहुत सारे मामले रहते हैं।
जी।
जैसे हमने भू माफिया वाला देखा, कितने पत्र आए डी जी पी की ओर से कि मैं एफ आई आर करूं या ना करूं।
जी
आज इसी के लिए लेटर क्यों आया डी जी पी का? मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं डी जी पी और मुख्यमंत्री के बीच में कुछ ना कुछ दूरी है, जिस कारण से वो अपनी बात को गृह विभाग में पत्र के माध्यम से कह रहे हैं। बनना चाहते थे, क्योंकि हमें मालूम है कि मध्य प्रदेश के जो इंटेलिजेंस के ए डी जी हैं, जो डी जी के बिहाफ पर प्रतिदिन सुबह मुख्यमंत्री को रिपोर्ट करते हैं, मध्य प्रदेश की तमाम सारी घटनाओं के बारे में उनको बताते हैं और उसी समय मुख्यमंत्री उनको निर्देश देते हैं कि इसको किस तरह से डील करना है।
जी।
क्या ऐसा है कि वो जो लिंक है वो कहीं टूट तो नहीं गई है, वो लिंक कहीं ऐसा तो नहीं कि कोई आबोला की स्थिति बन गई हो, ऐसा तो नहीं कि हमें कहने में दिक्कत आ रही हो मुख्यमंत्री से। जो काम मौखिक हो सकते हैं उस काम का लेटर जाना, फिर लेटर का मीडिया में आना, इन तमाम सारी ऐसी चीजें हैं मयंक जी, मुझे कहीं ना कहीं शक पैदा करती हैं मध्य प्रदेश में कि आई ए एस और I P S के जो झगड़ा है एसोसिएशन का, वो कहीं ना कहीं इसके पीछे कारण दिखाई दे रहा है।
जी जी बहुत अच्छा सवाल उठाया आपने फिरोज जी, इसका जवाब आपसे लेना चाहूंगा। एक तो सबसे पहले ये कि क्या डी जी पी और मुख्यमंत्री के बीच में संवादहीनता है, क्या दूरी है, इस वजह से डी जी पी को पत्र लिखना पड़ा इस पूरे मामले में कार्रवाई करने के लिए?
देखिए, अब ये इसका जवाब तो डी जी पी स्वयं ही दे सकते हैं कि उन्होंने क्यों पत्र लिखा, क्यों हमने इस मामले में
नहीं, पत्र लिख के फिर उसको मीडिया में लाना।
अब वो जो भी है मीडिया में लाए, हम मीडिया में तो ऐसा है कि अगर जो चीज़ हमें नहीं पता होती है वो पत्रकारों को पता रहती है। ये बता देंगे वो कि कौन सी फाइल किसकी टेबल पे रखी, वो आप उनसे रात में पूछ लो तो बता देंगे। तो वो ऐसा नहीं है जो प्रशासन देखते हैं वो पत्रकार अपनी जगह है। अब वो कौन लाया इसको इस मामले में तो मैं तो इस पर कोई टीका टिप्पणी नहीं कर सकता।
जी आशीष जी, अब ये मामला पूरा आई ए एस और I P S association के बीच का नजर आ रहा है, जहां पर रविंद्र जी ने सवाल उठाया कि कहीं ना कहीं ये दोनों एसोसिएशन है उनके बीच में मतभेद नजर आ रहा है और इसी वजह से ये मामला एक बार फिर से उठा है। आज डी जी पी ने पत्र लिखा है और उस मामले में कार्रवाई की मांग की है कलेक्टर के ऊपर। लेकिन अब ऐसे में लग तो यही रहा है कि इस मामले में अगर कार्रवाई भी होगी तो केवल और केवल उसी मामले को लेकर होगी, यहाँ पर कहीं पर भी आपकी पार्टी के कार्यकर्ता का कहीं पर भी जिक्र नहीं है।
नहीं, हम न्यायालय जाएंगे फिर, अगर हमारे कार्यकर्ता के खिलाफ जो कार्रवाई हुई है उस पर एफ I R नहीं हुई तो हम न्यायालय जाएंगे इस मामले को लेकर और न्यायालय से परिवाद के माध्यम से कार्रवाई कलेक्टर के ऊपर करवाएंगे। हम इस लड़ाई को छोड़ने वाले नहीं है, क्योंकि एक दिन का काम नहीं है। पूरे प्रदेश में विभिन्न स्थानों पर जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता के खिलाफ एक तरफा कार्रवाई माफिया बताकर की जा रही है, करोड़ों रुपए संपत्ति के मकान तोड़ दिए जा रहे हैं, बिना पूछे किसी को अंदर किया जा रहा है, अधिकारियों के ऑडियो वायरल हो रहे हैं जिसमें वो कह रहे हैं कि इस पे कार्रवाई करने के लिए ऊपर से दबाव आ रहा है। तो ये सब चीजें बताती है कि अधिकारी निरंकुश होकर और केवल और केवल सरकार के दबाव में, मंत्रियों के दबाव में काम कर रहे हैं और उसमें निरपराध लोगों को भी उलझाया जा रहा है, फंसाया जा रहा है। कैसे भी करके सरकार जो है वो जमीन पर विरोध समाप्त करना चाहती है। कई जिलों से अभी तक एक सौ चौवालीस नहीं हटाई गई, सामान्य जुलूस, धार्मिक कार्यक्रमों की अनुमति भी आ, हमको नहीं मिल पा रही है कानून व्यवस्था का हवाला देते हुए। तो ये बहुत ही खराब स्थिति मध्य प्रदेश की है। एक सौ चौवालीस के साय में तीन तीन चार चार महीने का समय निकल रहा है। तो सरकार को विचार करना चाहिए कि वो उसने किस तरह का प्रशासन इस मध्य प्रदेश में दिया है। अगर इस तरह के अधिकारी बेलगाम होकर जनता पर ताबड़तोड़ थप्पड़ बरसाते रहे तो बताइए क्या स्थिति होगी। एक पुलिसकर्मी यदि किसी को हथकड़ी लगाकर भी ले जाता है तो उसको हाथों हाथ जिले के अधिकारी लाइन अटैच कर देते हैं या सस्पेंड कर देते हैं, उस पर तत्काल कार्रवाई हो जाती है। लेकिन एक इतनी बड़ी अधिकारी जो सामान्य रूप से जिसका वीडियो सामने आ रहा है, जो हजारों लोगों के सामने किसी निरपराध को जो केवल उससे बात कर रहा है और क्षणिक आवेग में उसको थप्पड़ मार रही है, तो ये तो किसी भी तरह से लोकतंत्र के लिए शुभ संकेत नहीं है और इस तरह की घटनाओं की पुनरावृत्ति नहीं हो, इसलिए इस अधिकारी के ऊपर कार्रवाई होना चाहिए और इसमें राजनीति आड़े नहीं आना चाहिए। आज सरकार कांग्रेस की है, कल हमारी सरकार इस मध्य प्रदेश में होगी, तो क्या इस तरह की परिपाटी निर्मित करके कमलनाथ की सरकार भविष्य में मध्य प्रदेश का राजनीतिक वातावरण खराब करना चाहती है? क्या बदला बदले की राजनीति को इस मध्य प्रदेश में शुरू करना चाहती है? अगर उनकी मंशा स्पष्ट है कि किसी भी निरपराध के खिलाफ यदि कोई कार्रवाई होती है तो संबंधित अधिकारी को दंडित किया जाएगा, तो इस अधिकारी को भी दंडित करें। इससे अच्छा मैसेज नीचे तक जाएगा। जो दोषी है उन पर कार्रवाई सरकार करती रहे, हमें इससे कोई परहेज नहीं है, हम इसमें सरकार के साथ हैं। लेकिन जब सार्वजनिक रूप से किसी के खिलाफ इस तरह की कार्रवाई की जा रही है और वो अधिकारी अभी तक दंड से बचा हुआ है, तो ये सरकार की मंशा पर सवालिया निशान अवश्य खड़ा करता है।
जी रविंद्र जी, जिस तरह से ये सवाल उठता है कि अधिकारी बेलगाम हो गए हैं, निरंकुश हो गए हैं, कि क्या वाकई अधिकारी निरंकुश बेलगाम हो गए हैं या फिर पूरी की पूरी लगाम सरकार के पास है और सरकार ने उनको खुली छूट दे रखी है कि आपको जिस तरह से जो भी काम करना है आप कीजिए, हम आपके साथ हैं।
देखिए मयंक जी, मध्य प्रदेश में आई ए एस अधिकारी आज बेलगाम हो गए हैं ये कहना गलत है।
जी।
मैं ये मैं तो ये मानता हूं और मैं पहले भी लिखता रहा हूं, कहता रहा हूं कि मध्य प्रदेश में आई ए एस अधिकारी खुद को खुदा समझने लगे हैं और यही कारण है कि इस तरह की घटनाएं सामने आ रही हैं।
जी,
इस घटना को मामूली तरह से मत समझिए आप, क्योंकि अब ये जो टर्न होगा, इसका जो इसकी जो हमें हमें जो इसका असर दिखाई देगा वो कहीं ना कहीं मध्य प्रदेश के दो बड़े संवर्ग आई ए एस और I P S के बीच में बड़ी खाई के रूप में दिखाई देगा। और यही नहीं होगा, मध्य प्रदेश में जो डी जी पी और मुख्यमंत्री हैं, मध्य प्रदेश में डी जी पी और गृह मंत्री हैं, इनके बीच में भी हमें कहीं ना कहीं असंवाद, अबोला की स्थिति जो दिखाई दे रही है, उसका भी असर मध्य प्रदेश की राजनीति पर पड़ेगा, मध्य प्रदेश की कानून व्यवस्था पर पड़ेगा। कोई बड़ी बात नहीं है मयंक जी कि आने वाले समय में इस पत्र का परिणाम यह हो कि मध्य मध्य प्रदेश को नए डी जी पी मिल जाए। मैं ये बात इसलिए कह रहा हूं कि मुझे ये समझ में आ रहा है कि कहीं ना कहीं कुछ ना कोई ऐसा है पर्दे के पीछे कि मुख्यमंत्री और डी जी पी के बीच में अबोला की स्थिति है या संवादहीनता की स्थिति है, जो इस तरह का पत्र मीडिया की या सुर्खियां बन रहा है और हम एक घंटे इस पर डिस्कस कर रहे हैं।
जी।
निश्चित तौर पर कोई ना कोई ऐसी पर्दे के पीछे चीज चल रही है। मुख्यमंत्री भी इसको गंभीरता से लेंगे, क्योंकि मैंने देखा है कि उनकी प्रशासनिक क्षमताएं कोई जवाब नहीं है कमलनाथ जी की कुछ मामलों में। यदि किसी ने कमलनाथ जी के इच्छा के विरुद्ध इस तरह आगे जाके उन्होंने इस तरह काम किया है तो निश्चित तौर पर वो निर्णय लेने में एक मिनट भी नहीं लगाते हैं। जैसा हमने गौरी सिंह जी के मामले में देखा, एक सेकंड में उनका इस्तीफा मंजूर किया गया। वो आई ए एस एसोसिएशन की अध्यक्ष थी, उन्होंने विवेक अग्रवाल का साथ दिया था, एक पत्र लिखा था, उसी के उसी के दिन से कमलनाथ जी को ये अच्छा नहीं लगा कि हम यदि किसी अधिकारी की जांच करा रहे हैं और एक आई ए एस एसोसिएशन यदि आड़े आती है तो और जो पत्र लिखती है उस दिन से नाराज थे। और जैसे ही पंचायत के मामले में एक आदेश पर उन्होंने गुस्से में इस्तीफा दिया, एक मिनट में इस्तीफा मंजूर कर लिया गया। मुझे लगता है कि जो गौरी सिंह के साथ हुआ वो कहीं वी के सिंह के साथ ना हो, मुझे ऐसा कुछ दिखाई देने लगा है।
जी फिरोज जी, जिन अधिकारियों के ऊपर कानून व्यवस्था संभालने का जिम्मा होता है वो इस तरह से खुलेआम मारपीट करने लगे तो क्या होगा? क्या ऐसे मामलों पर कार्रवाई नहीं होनी चाहिए? क्योंकि अगर इस तरह से मामलों पर कार्रवाई नहीं होगी तो कहीं ना कहीं दूसरे जो अधिकारी हैं वो भी इस तरह से बेलगाम हो जाएंगे, इस तरह से खुलेआम हाथापाई करने लगेंगे, लोगों के साथ मारपीट करने लगेंगे। तो क्या सरकार की जिम्मेदारी नहीं है कि इन मामलों को यहीं पर रोक दिया जाए, यहीं पर दबा दिया जाए कि दूसरे अधिकारियों के लिए ये नजीर ना बन जाए कि भाई उनको हक है कि वो लोगों को हाथ उठा सकते हैं, लोगों को मार सकते हैं, क्योंकि उनके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं हो रही।
देखिए, कमलनाथ जी ने संविधान की शपथ लेके मुख्यमंत्री बने हैं और ये उन ये उनका संवैधानिक कर्तव्य है किसी भी संवैधानिक सरकार का कि वो अपने नागरिक के सम्मान के और अधिकारियों अधिकारों की रक्षा करे। ठीक है, तो आप ऐसा मत मानिए कि कमलनाथ जी जो हैं संविधान की की मूल विचार के विपरीत जाके कोई निर्णय लेंगे। जो निर्णय करना है वो उनको करना है। रही बात कि ये जो अधिकारी बेलगाम हो गए, ये बेलगाम पंद्रह साल में हो गए, वरना दिग्विजय सिंह जी के शासन में भी इतने लगाम बेलगाम नहीं थे, पटवा जी के शासन में भी ये बेलगाम नहीं थे, वो भी बहुत सख्त प्रशासक थे, दिग्विजय सिंह जी भी सख्त प्रशासक थे।
लेकिन इस तरह से हाथापाई करते हुए आपके शासनकाल में नजर आ रहे हैं ना।
नहीं, अब देखिए मामले आते जा रहे हैं, साल भर ये साल सवा साल हमको हुआ है, जहां जहां भी मामले हैं गौरी सिंह जी ने बिना सरकार से अनुमति लिए इसका है ना तिथि घोषित कर दी थी पंचायत चुनाव की। ये बात सरकार को नागवार गुजरी, पर परिसीमन की, हाँ परिसीमन का
परिसीमन परिसीमन जारी की
जी
नोटिफिकेशन जारी कर दिया था, सरकार का को ये बात नागवार गुजरी क्योंकि अनुमोदन लेना ये अनुमोदन लेना चाहिए उनको, क्योंकि जनता ने चुन के जो हमारे मंत्री को बिठाया है या कमलनाथ जी को बिठाया, जनता ने चुन के बिठाया है, तो उनका अनुमोदन लेना आवश्यक है। ऐसे कई और अधिकारियों ने ये काम किए, उन्होंने सबको लाइन से लगाया है और बाकी के अधिकारियों को भी वो धीरे धीरे लाइन से लगा देंगे। आप हनी ट्रैप का मामला देख लीजिए, कितना मामला उठाया था ये, लेकिन उसको भी कहीं ना कहीं उन्होंने ग्रिप में लिया। और भी एक बड़े उसी अधिकारी जिन, जिनका हुआ था वो, वो, उनको भी उन्होंने लूप लाइन पोस्टिंग दी।
संजीव स्वामी साहब को,
हाँ, संजीव समी साहब को, को तो आ, कई लोगों को लूप लाइन पोस्टिंग दी है कमलनाथ जी ने।
राजेंद्र कुमार जी को भेज दिया।
तो ऐसा नहीं है कि वो इसको हाथ में ले नहीं रहे, लेकिन बहुत बड़ा ये भी चार सौ साढ़े चार सौ लोग हैं, चार सौ के करीब तीन सौ निन्यानवे हैं अपने यहाँ, तीन सौ निन्यानवे अधिकारी हैं, और भी पूरा प्रशासनिक ढांचा होता है। एक मोराल जो होता है ब्यूरोक्रेसी का, उसको भी मेंटेन रखना पड़ता है। उसका मोराल अगर नीचे गिर जाएगा ब्यूरोक्रेसी का तो भी काम खराब हो जाता है। और अगर ये काम हुआ है तो आप इंतजार, अरे आप मयंक जी, मैं नहीं मयंक जी, आप ये मैं ये कह रहा हूं कि आप इंतजार करिए।
ठीक है, मोराल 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 कायम रखना जरूरी है, लेकिन इस तरह की चीजों को आप जस्टिफाई नहीं कर सकते।
हमेशा भारतीय जनता पार्टी कमलनाथ जी के ऊपर आक्षेप लगाती है कि ये ये जो है कार्रवाई नहीं कर रहे और आज ही करनी थी, अभी करनी थी, और उसके सकारात्मक परिणाम दिखाते हैं कमलनाथ जी हर बार। आप इंतजार कीजिए, मुख्यमंत्री के लेवल पे बहुत सारी चीजें डिस्कस होती हैं, एक समय लगता है मुख्यमंत्री के लेवल पे। ऐसा नहीं होता कि मुख्यमंत्री बिल्कुल फुर्सत में है कि आप तो अभी आ गए और अभी उसका त्वरित निर्णय लें, उनके मिनट टू मिनट कार्यक्रम फिक्स होते हैं, बहुत कुछ होता है।
जी जी आशीष जी, इंतजार कीजिए, इंतजार का फल मीठा होगा। क्या फल मीठा होगा?
हो सकता है थोड़े दिन बाद अगले debate में फिरोज जी कहें सी एम साहब अभी आईफा में व्यस्त हैं इसलिए निर्णय नहीं ले पाए, हो सकता है मुझे।
जी <laughs>
और ये कलेक्टर महोदय वहाँ आईफा के मंच में सबसे आगे सामने फ्रंट की सीट पे बैठी हुई दिखे।
ऐसा नहीं हो।
इस तरह से पुरस्कृत अधिकारियों को ये कर रहे हैं ये सरकार। और मैं तो अभी भी आपसे यही कह रहा हूं कि यदि इस तरह के मामलों में भी सरकार ने संज्ञान लेते हुए त्वरित कार्रवाई नहीं की तो सरकार हमसे सड़क पर आमने सामने मुकाबला हम भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता करेंगे। सरकार को अपनी मंशा स्पष्ट करना चाहिए। इस तरह के अधिकारियों को बचाकर लोकतंत्र व्यवस्था के लिए भी ये शुभ संकेत नहीं है।
जी जी रविंद्र जी, आपसे भी फाइनल कमेंट चाहूंगा इस पर, क्या कार्रवाई हो पाएगी, लग रहा है आपको?
मैंने पहले भी बताया, फिर बोल रहा हूं, यदि कार्रवाई नहीं होगी तो भी बहुत बड़ी नजीर बनेगी और कार्रवाई होगी तो भी नजीर बनेगी। मुझे कार्रवाई की उम्मीद बहुत कम है,
जी, कार्रवाई की उम्मीद बहुत कम है।
लेकिन मैं चाहता हूं कि एफ I R हो।
जी, आप चाहते हैं कि एफ I R हो, लेकिन एफ I R की उम्मीद कम नजर आ रही है। आप सबका शुक्रिया हमारे साथ इस चर्चा में जुड़ने के लिए। फिरोज जी आपका, रविंद्र जी आपका और आशीष जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया इस चर्चा में जुड़ने के लिए। तो जिस तरह से ये जो पूरा मामला सामने आया था, काफी विवाद गरमाया था, अब इस मामले में मामला दर्ज करने की बात सामने आ रही है। डी जी पी के पत्र के बाद में एक बार फिर से ये मामला गर्मा गया है। अब ये मामला गृह मंत्रालय और सी एम तक पहुंच चुका है। उम्मीद की जा रही है कि इस मामले में कलेक्टर पर कार्रवाई की जाएगी, लेकिन अब देखना होगा कि क्या इस मामले में कोई कार्रवाई होगी। तो फिलहाल Muddey_Ki_Baat में इतना ही। आप बने रहिए पत्रिका टीवी के साथ। नमस्कार।